नमस्कार प्रदर्शकों मैं आचारे आसिस सेम्वाल आपके चैनल एस्टो काल रणा में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज मैं आपको सनी के गोचर के प्रभाव के बारे में आपको जानकारे देने जा रहा हूँ सनी की साड़ी साती मीन रासी पर क्या प्रभाव लेके आएगी मीन रासी वालों पर कब से सनी की साड़ी साती आने वाली है और सनी का गोचर किस रासी में होने वाला है और क्या प्रभाव मीन रासी पर सनी साड़ी साती का रहेगा कब से कब तक रहेगा क्या क्या संकट आने वाले हैं कब भागय का साथ मिलेगा कब नोकरियों में उन्नति मिलेगी या नोकरियां आपको मिलेगी भागय का कब साथ मिलेगा और संतान का यूग, पुत्र संतान का यूग कब बनेगा दामपत्य जीवन में क्या दिकते आएंगी जब भी सनी की साड़ी साथी किसी की उपर आती है तो सनी की साड़ी साथी बहुत दिकते लेके आती है यानि कि चिर्चटा हो जाना मान सित्तनाव आ जाना काम न बनना पूरा काम बन जाना अंत में काम में रुकावट आ जाना सनी की साड़े साती का प्रभाव मीन रासी पर क्या रहेगा इस पर मैं पूरी जानकारी दूँगा आपको अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने क्या सब्सक्राइब करतें लाइक कमेंट सेयर जरूर करें बैल आइकन को प्रेस करना न भूले जिस से सरपरतम आप तक ये वीडियो आप तक पहुँचे और उस वीडियो से आप लाब ले सके प्रिय दुर्शकों ज्यादा समाई न लेते हुए आपको मैं मीन रासी की साड़ी साती की प्रभाव के बारें बता दूँँ सनिग्रह 17 जन्वरी 2023 को कुबरासी में गोचर करें यानि की सनिग्रह अपनी ही पहले मकारासी को छोड़ करके अब ग्यान की रासी, लाब की रासी, कालपुरुस की जो एकादस रासी है, एकादस भाव में वो बनती है, वो लाब की रासी है, कुम्ब, कुम्ब घड़े में जो बहुत कुछ रहता है, अमिर्त भी रहता है, असरपी भी रहती है, खजाना भी रहता है, तो जब सनी ग्रह कुम्बर आसी में गोचर करेंगे तो मीन रासी को क्या खजाना मिलने वाला है सनी ग्रह वायुतत्वक के ग्रह है और कुम्बर आसी भी वायुतत्वक की रासी है और इस्तिर रासी है जब सनी ग्रह इस रासी में जाएंगे तो वो इस्तिर रूप से धन, बैभाव, लक्षमी, गज्र यानि के घुड़े, गज्र घुड़े का मकलब है आपको भूमी भोवन वाहन का सुख मिलेगा, इस्तिर लक्षमी का आपके घर में वास होने वाला है कुमब रासी में जब सनी गोचर करते हैं, तो सनी आध्यात्म हो जाते हैं, अमत ज्यानि के ताक पर है, सनी भक्ति मय हो जाते हैं, ज्यान की रासी में जाने से, उनका जो फल है, मकर रासी में सनी जो है, थोड़ा मिला जुला फल देते हैं, यानि कि सनी जब मकर रासी में रह संपधा के दरवाजे खूल देते हैं तो 17 जनवरी 2023 को सनी ग्रह कुम्बर आशी में जब जाएंगे मीन रासी पर सनी की साड़ी साथे का प्रथमचर्ण प्रारम हो जाएगा और जब प्रथमचर्ण प्रारम हो जाएगा तो आपको क्या दिकते आएंगे आप की रासे से सनी ग्रह द्वाधस में गोचर करेंगे और द्वाधस में गोचर करने से आपको विदेश में लाब होगा विदेश यात्राइं बनेंगी सनी ग्रहत जहां बैठते हैं उस अस्तान की बृद्धी करते हैं और जहां दृष्टी करते हैं उन भावों में कमिया लाते हैं सनी की तीन दृष्टिया हैं सनी ग्रहत तीसरी दृष्टी से देखते हैं यानि कि आपके कुटम भाव को देखेंगे और साथवें द्रिष्टि से आपके छटे भाव याने की रूब को, रिन को, शत्रों के भाव को देखेंगे और दसम द्रिष्टि से सनी गुरह आपके भागे को देखी ये सनी के तीन द्रिष्टियां हैं और सनी गुरह में बताया सथाने बेसे बैठते हैं उस अस्तान की ब्रिद्धि करते हैं जहां दृष्टि करते हैं वह कमियां लाते हैं लेकिन में रासिवालोग सनी का जो साधी साथी का प्रभाव है आप थोड़ा कम रहने वाला है क्योंकि सनी जब कुम्बर आसी में गोचर करेंगे तो आपको रजत का पाया प्राप्त होगा याने कि आपको चांदी का पाया प्राप्त होगा तो सनी माराज आपको के खुशियों के भंडार खूल दिंगे आपके खुसिया मीन्दासी वालों आपके पास आने वाली हैं और साथ में ही मीन्दासी के उपर देवा गुरु ब्रस्पति का गोचर है जो 22 अपरेल तक रहेगा तो मीन्दासी में देवा गुरु का गोचर होने से आपको काफी लाब रहेगा विद्यार्तियों के लाब रहेगा संतान प्राप्ति का योग बनेगा भागय का भरपूर साथ मिलेगा विभाय योग बनेगा बिजनिस में केरियर की द्रिश्ची से बहुत अच्छा रहेगा लेकिन जब सनी की साड़ी साते भी आपके उपर आ जाएगी तो थोड़ी सी कमी कमी आ जाएगी यानि आपके अंदर चिर्चड़ापन आ जाएगा आपका मन नहीं लगेगा कारोबार में पड़ाई में मन नहीं लगेगा कारोबार में थोड़ा दिक्कत आएगी केरियर की दिश्ची से आपका मन बदल जाएगा भागय में भी कमी आएगी लेकिन जो लोग विदेश से रोजगार करेंगे उनके लिए लाब रहेगा जो ल ज़्यादा आपको परिस्थन करना पड़ेगा क्योंकि आपकी राशी से दुति अभाव में राहू का गोचर भी है और देवा गुरु ब्रस्पति 22 अपरेल 2023 से दुति अभाव में गोचर करेंगे तो सनी की दृष्टी भी गुरु चांडाल यूग पर पड़ेगी तो राहू और ब्रस्पति का जो है आपकी राशी से दुति अभाव में योग बन जाए है गुरु चांडाल का इससे भी आपके 22 अपरेल 2023 के बाद थोड़ी प्रॉबलम है आई में आपके कुटम परिवार में दिकत आजाना परिवार के अंदर कुछ मन मिटाओ हो जाना रोगों जो पुराने रोग वाले हैं मींदाशी वाले उनकी रोगों की बड़ोत्री हो जाना रोग में आराम न मिलना खर्चा अधिक हो जाना शत्र बादा उत्पन हो जाना पेट की समस्या हो जाना आखों में जलन का मैसुस करना हड्यों में दर्द हो रहना ये मानस्पेशियों की सिकायट सनी गुरह आपको देंगे 22 अपरेल के बाद क्योंकि 22 अपरेल तक आपकी रासे में देवगुरु ब्रस्पत रहेंगे और सनी की साड़ी साती का प्रभाव आपकी उपर रजत क्या पाया होने से थोड़ा कम रहेगा लेकिन तब भी सनी की साड़ी साती जब पर्थम चरण में किसी भी रासी पर आती है तो मानसिक चिं उससे बैस करने लग जाएंगे तो यह प्रॉब्लम आएंगे आपके साथ कि 22 अपरेल के बाद प्रॉब्लम बढ़ जाएंगी और फिर अक्टूबर 30 अक्टूबर 2023 के बाद आपको थोड़ा राहत मिलेगी क्योंकि गुरु चांडाल योग समाप्त हो जाएगा आपकी रासे से दुतिय अभाव में जो बन रहा था राहू ग्रह मीन रासी में गोचर करेंगे तो आपकी काफी समस्याएं सुदर जाएंगी यान पड़ाई में मन लगेगा पुटूम परिवार में जुद्धी कते आ रहे थी दामपत्य जीवन में जुद्धी कते आ रहे थी करियर की दिश्ची कते आ रहे थी भाग्य में जुद्धी कते आ रहे थी विदिश में जो प्रॉब्लम आ रहे थी व्यापार रोज़गार में जो आपके काम नहीं बन रहे थे उन कामों में बनने लग जाएंगे नौकरियां जो change करना चाहते थे उन में change करेंगा और उसके बाद आपको पदोंतिका योग बनेगा नौकरियों के दरबाजे खुलेंगे तबादले आपके हूंगे ये सनी की साड़े साथे में आपको होगा लेकिन तब भी मींद आशिवालो आपका प्विदेश का योग भी बनता है दामपत्य विवहा का योग भी बनता है दामपत्य सुक आपको मिलेगा भागय का बरपूर साथ मिलेगा आप उपाई करेंगे तो आपको लाब होगा आपने उपाई करना है सनिवार के दिन आपने पीपल के बिच्च पर तेल का दिया जलाना है और बीरवार के दिन आपने घी का दिया जलाना है और देवी का मा भग्युती की उपासना आपने करने कुंजी का स्तोत्र का पार्ट करना है विश्णु सहसनाम को इस्तोत्र को स्रवन करें या पार्ट करें हनुमान जी को आपने मंगलवार और साथ में बीर बार के दिन विश्णु भगवान की सेवा करने हैं मंगलवार के दिन और सनी बार के दिन हनुमान जी की मंदिर में जाक सुदरकान का पाट करना है ये आप करेंगे तो आपको सनी की साड़े साथे का प्रभाव जो आपके उपर बन रहा है जो आपके पर्थमचरन यानि सर पे रहेगा उससे आपको राहत मिलेगी जो आपकी मान से तनाव आपके अंदर रहेगा उसमें कमी आएगी और आपके जीवन में खुसाली आएगी अभी के लिए मुझे उनमत दीजे नमस्कार जैमाता दीजे